तो फ्रेंड्स, आज फिर मार्केट ने वही रूल्स एंड रेगुलेशंस का के हिसाब से ही मूव किया। जैसे NIFTY में, NIFTY में क्या था, हंड्रेड एम ऑफ फॉलिंग था, तो वहाँ से रेजिस्टेंस फील हुआ और धड़ाम से नीचे आया 24,340। इवन ये भी बताया था 24,370 के नीचे पेन क्रिएट होगा और 24,340 ही अगला लेवल होगा। तो एग्जैक्टली जो लेवल बताया था वहीं पे जाके रुकी और फिर सारा दिन साइड में रही। उसके बाद कल मैंने bank NIFTY के स्टॉक्स का पी रेशियो भी बताया था। मैंने ये बताया था आप सबको कि जो बैंकों के पी रेशियो पहले ही काफ़ी डाउन है, क्योंकि जब डिपॉजिट ग्रोथ नहीं बढ़ रही थी दो तीन महीने पहले, तो तभी बैंक भागे ही नहीं थे। और भागा कौन था? NIFTY. अभी हम इसके बारे में भी डिटेल में और ज़्यादा बातें बातें करेंगे, डिस्कस करेंगे, क्योंकि कईयों के मैसेज भी आए हैं इस बारे में, तो थोड़ा और भी मैं आपको क्लियर करूँगा अब। तो ये देखिए, यहाँ बताया था कि इस एरिया में ज़बरदस्त सपोर्ट है 51,000 से 51,200 के एरिया में, क्योंकि यहाँ पे 20 वेमा राइजिंग है। ये थोड़ा मैं जूम कर देता हूँ आपको, ये ये सारा सपोर्ट एरिया है 51,000 से 51,200 के एरिया। यहाँ ज़बरदस्त सपोर्ट थी और यहाँ ज़बरदस्त रेजिस्टेंस थी। ये सब चीज़ें वहाँ पर भी मैंने मेंशन की थी, टेलीग्राम पे भी। टेलीग्राम पे बताया था कि ये एरिया बड़ा ख़तरनाक रेजिस्टेंस है और या ये एरिया खतरनाक सपोर्ट है। सपोर्ट से ऊपर गई, रेजिस्टेंस से नीचे आई और सारा दिन साइड में रही। मतलब बिल्कुल proper price action market daily के डेली फॉलो करती है। इसमें भी देखिए 23,700 के आसपास सपोर्ट थी, तो वहीं से सपोर्ट ले गई फिर NIFTY. और ये भी मैंने बताया था क्योंकि इसकी अर्निंग्स अच्छी आ गई हैं, बजाज फाइनेंस की जैसे अर्निंग अच्छी आई है तो फिर NIFTY में भी करंट क्रिएट हो चुका है। तो मैंने ये बताया था कि दो चीज़ों में करंट है, bank NIFTY और फिर NIFTY में, क्योंकि उनकी अर्निंग्स अच्छी आई है। उधर H D F C bank की अर्निंग्स आई थी, इधर इसकी बजाज फाइनेंस की आई है। बैंकों का वैसे ही पी रेशियो कम है, काफ़ी नीचे गिरा हुआ है, तो इसलिए वहाँ पर गिरने की गुंजाइश नहीं है। इधर देखिए mid cap Nifty, mid cap Nifty sell on rise बताया था 12,640, 600 के, और वहीं से नीचे गिरा, थोड़ा सा उछाल आया, फिर गिरा और गिर के साइड वे हो गया। मतलब मार्केट अब बुरी तरह से फंस चुकी है। कैसे फंस चुकी है ये भी मैं थोड़ा सा आपको डिटेल में बताता हूँ। ये देखिए, अब मेरे पास जो मैसेज आए थे वो ये जानना चाहते थे कि अगर bank NIFTY में हमें किन स्टॉक्स की ओर ध्यान देना चाहिए। देखिए ये भी एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है, हमें किन स्टॉक्स की ओर ध्यान देना चाहिए इन bank NIFTY के अंदर। कल तो मैंने सरसरी ये बताया था कि इनके पी रेशियो देखिए काफ़ी गिरे हुए हैं, और एक मॉडल पी रेशियो कौन सा होता है, 15 टू 25 इस एरिया में जो हो उससे ये माना जाता है कि इसके फंडामेंटल भी कम से कम ठीक होंगे और इसका पी रेशियो भी स्टॉक मार्केट के अंदर इतना होना चाहिए एवरेजली, तो उस हिसाब से 15 टू 25 के एरिया में आए। तो आपके सामने ये लिस्ट है, ये देखिए H D F C bank, I C I C bank और उसके बाद आ जाओ, अ, कोटक महिंद्रा बैंक। कोटक महिंद्रा बैंक के रिजल्ट अच्छे नहीं आए, ठीक। उसके बाद अगर हम आए A U small finance bank 25.52, इसका भी पी रेशियो अच्छा है। तो अपने आप ही इनमें से ये कि तीन निकल आए, H D F C bank, I C I C bank और उसके साथ A U small finance bank. और मुझे तो एक्सिस बैंक भी अच्छा लगता है क्योंकि इसके रिजल्ट अच्छे आए थे। तो कुल मिला के प्राइवेट बैंकों की ओर आप ध्यान दे सकते हो इस चीज़ में। और इस चीज़ में अब कौन सा खेल चल रहा है मार्केट के अंदर? मार्केट के अंदर एक सीधा साधा खेल चल रहा है कि एक चीज़ पाँच रुपए की थी वो हो चुकी थी पचास रुपए की, तो उसे नीचे लाया गया, और एक चीज़ पचास रुपए की थी वो हो चुकी थी पाँच रुपए की, वो आ रही है ऊपर की ओर। तो ये चीज़ कहाँ चल रही है? बैंकिंग्स में, फाइनेंस में। और ये चीज़ कहाँ चल रही है? एफएमसीजी सेक्टर, फार्मा सेक्टर ना, एफएमसीजी सेक्टर या दूसरे लगा लो, ऑयल एंड गैस लगा लो, डिफेंस लगा लो, उन, उन स्टॉक्स में ये काम हो चुका था। तो मतलब NIFTY, ये NIFTY एरिया है, ये है bank NIFTY एरिया। अब हो क्या रहा है, एक चीज़ तो जा रही है ऊपर, bank NIFTY फंस गया ये, क्योंकि यहाँ पे एक चीज़ पाँच रुपए की थी, ये पच-, अब पचास की ओर वापस जाएगी। अब एक चीज़ पचास की थी वो पाँच की तरफ वापस जाएगी। ये मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ आपको। तो ये NIFTY है। तो इसलिए मार्केट में इतनी हाई वोलेटिलिटी है, एक चीज़ ऊपर जा रही है, एक चीज़ नीचे जा रही है। तो ऐसे में एक आम ट्रेडर के बस की बात नहीं है ट्रेड करना। इसमें आप जितना ट्रेड करोगे उतना पैसे गवाओगे। तभी कह-, कहा जाता है कि किसी पर्सनल फाइनेंशियल एडवाइजर की एडवाइस से ही ट्रेड कीजिए, एक आम पर्सन के बस की बात इस टाइम नहीं है, क्योंकि एक चीज़ तो आपको ऊपर खींच रही है, दूसरी चीज़ आपको नीचे खींच रही है। आपने देखा होगा NIFTY तो सारा दिन उठी ही नहीं, और जब भी उठती थी जब bank NIFTY भागते थे तब उठ जाती थी, और NIFTY क्या करना चाहती थी, गिरना चाहती थी। तो जब bank NIFTY में ऊपर के लेवल्स में प्रॉफिट बुकिंग आती थी तब NIFTY नीचे आना शुरू कर देती थी। तो इस तरह से काफ़ी ज़्यादा उलझी हुई मार्केट बन चुकी है। तो ऐसे में बड़ा ध्यान से जो प्राइस एक्शंस हैं उनको फॉलो कीजिए। मैं हमेशा कहता हूँ कि कुछ भी हो प्राइस एक्शन को हमेशा फॉलो किया कीजिए। बाकी मैंने वर्ल्ड मार्केट को आज स्टडी नहीं किया क्योंकि हमारी मार्केट वर्ल्ड मार्केट से चल ही नहीं रही। हमारी मार्केट किस हिसाब से चल रही है? वैल्यूएशन के हिसाब से।
वैल्यूएशन का खेल खेला जा रहा है बड़ा ज़बरदस्त, वैल्यूज़ को सही पैमाने पर लाया जा रहा है। ये मार्केट के लिए अच्छा भी है और ख़ासकर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए काफ़ी अच्छा है। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर को और भी ज़्यादा मौके हैं, जितना मार्केट गिरती है हमेशा long term investor, long term investor कौन होता है? जो सिप करता है, सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान से चलता है, उनके लिए तो बहुत अच्छा है कि बढ़िया एक बार नीचे डिप आया वहाँ पर भी वो सिप डालेंगे तो उसकी एवरेज अच्छी हो जाएगी। जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है जितना गिरेगा उतनी उसकी एवरेज अच्छी होती चली जाएगी, क्योंकि वो ऑलरेडी प्रॉफिट में होता है, क्योंकि उसका दो तीन साल का सिप चल रहा होता है। और जिन्होंने अभी भी स्टार्ट किया है वो तीन से पाँच साल लेकर चलें, तीन से पाँच साल के बाद उन्हें प्रॉफिट नज़र आना शुरू हो जाएगा। क्योंकि अब मार्केट मान लो आप आपका सारा सिप या पोर्टफोलियो माइनस में भी हो, तो अब माइनस में भी अगर आप सिप को कंटिन्यू रखोगे, धीरे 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 करके आप प्लस में ही आ जाओगे। तो ये सिस्टम होता है। तो और जो डेली ट्रेडर होता है उसको किस चीज़ का ध्यान रखना होता है? प्राइस एक्शन का। उसे हमेशा प्राइस एक्शन को फॉलो करना चाहिए। अब देखिए जो नैस्डैक है, डाउ फ्यूचर है, डाउ फ्यूचर में देखिए 19,930 से इसने सपोर्ट ले ली है। और मैंने आपको बताया था कि जो हमारा आईटी सेक्टर है वो काफ़ी अच्छा है, तो जिस हिसाब से इसमें रिकवरी आई है आईटी सेक्टर के अंदर, तो हमारे भी आईटी सेक्टर में कल फिर से फोकस रहेगा आईटी सेक्टर। सुबह सुबह मैंने टेलीग्राम पे बताया था कि भैया आईटी सेक्टर आपके फोकस में होना चाहिए। उसके बाद अगर हम डाउ फ्यूचर में आए तो इनका काफ़ी बुरा हाल है, ये लेवल तोड़ ही दिया 42,500। अब ये रेजिस्टेंस फील करेगा और मुझे लगता है धीरे धीरे ये नीचे आता चलेगा चला जाएगा। अब सवाल आता है गिफ्ट NIFTY का। गिफ्ट NIFTY अभी डाउन चल रही है 24,460, यह ये 20 पॉइंट माइनस है। ये भी बहुत कंफ्यूज है। ये सुबह सुबह आज देखा होगा 70 पॉइंट प्लस थी और हमारी मार्केट कहाँ खुली? माइनस में। मैंने कल बताया ही था कि मार्केट के गैप डाउन खुलने के ज़्यादा चांसेस है बजाय के प्लस के। मतलब इससे पता चलता है कि गिफ्ट NIFTY को भी समझ नहीं आ रही चल क्या रहा है। असल में चल ही मार्केट चल ही ऐसी रही है कि इसको अजम्प्ट करना ही काफ़ी टफ हो गया है। इधर आप देखेंगे bank NIFTY में ज़बरदस्त पुट राइटिंग हो चुकी है, 51,500 पे भी पुट राइटर आ गया, क्योंकि उन्हें दिख रहा है कि बैंकों की वैल्यूएशन काफ़ी डाउन है और लोग धीरे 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 करके प्राइवेट बैंकों में पार्टिसिपेशन कर रहे हैं। और ऊपर की ओर 52,000 पे अच्छा खासा कॉल राइटर और 52,500। अब शॉर्ट कवरिंग कहाँ आएगी? जहाँ कॉल राइटर सबसे ज़्यादा है, इसके ऊपर आएगी, तो वो लेवल हम आपको आगे चलकर बताते हैं। बाकी अभी हम सबसे पहले देखते हैं इसके कंपोनेंट्स क्या चांसेस हैं। तो इसमें देखिए कोटक बैंक का चार्ट अच्छा दिख रहा है, आईसीआईसीआई बैंक का चार्ट अच्छा नहीं लग रहा, और एचडीएफसी बैंक ने आज टारगेट हिट कर दिया, जो ऑल टाइम इसका हाई था लगभग उसके पास चला गया था। तो एचडीएफसी बैंक भी थोड़ा कल परेशान कर सकता है। एक्सिस बैंक इसका चार्ट अच्छा लग रहा है, पर ten M R twenty M R पे फंसा हुआ है। एसबीआई ने काफ़ी अच्छी नीचे से रिकवरी गेन की है और वापस दोबारा से उसी डर्रे पे आ रहा है और बुलिश पैटर्न में आ रहा है। मतलब कुल मिला के bank NIFTY में मिला जुला रुझान है। तो bank NIFTY कुल मिला के क्या लग रही है? बाय ऑन डिप। तो डिप आपको पता ही अब तो रट गया होगा, दो महीने हो गए हमें रटाते आपको कि 51,000 से 51,210 क्यों? क्योंकि इसमें 100 एमा भी आ गया, इसमें 20 एमा भी आ गया, आई 20 एमा से सपोर्ट ले ली इसने, ठीक है। तो 51,000 से 51,200 तक ये सारा एरिया यहाँ पे आपको बाइंग नज़र आ सकती है और आपका स्टॉप लॉस 51,000 से कहीं पर भी नीचे रख सकते हैं, 10-50 पॉइंट नीचे, कोई उसमें कोई इंपॉर्टेंट बात नहीं है। बाकी फिर से आपको ये लेवल दिख सकते हैं 51,300, 330, 500, 600। पर ध्यान रखना ये एक खतरनाक रेजिस्टेंस एरिया बड़ा ही ज़बरदस्त। ये मैंने सुबह सुबह टेलीग्राम पे भी बताया था कि 50 M R, ten M R, twenty M R, जिन्होंने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो हमारा लिंक दिया है, वहाँ से डिस्क्रिप्शन में देख लें, तो उस टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर लीजिए। इसके अलावा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन दबाइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर किया कीजिए। तो 51,700 से 800 का एरिया बड़ा ज़बरदस्त स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, या 20 एम है, 10 एम है, 50 एम है, ठीक है ना। तो ये रूल्स के अकॉर्डिंग आज वहाँ से फिर गिर गई bank NIFTY, जब तक ये एरिया क्रॉस नहीं होता। अब 50 डेमा भी काफ़ी नज़दीक आ चुका है, ध्यान रखना 51,876 पे भी रेजिस्टेंस है, मतलब ये सारा रेजिस्टेंस एरिया ही चलेगा। और 52,000 पे क्या है, कॉल राइटर। अब सवाल उठता है कि शॉर्ट कवरिंग कहाँ आएगी, तो जहाँ कॉल राइटर है उससे 100 पॉइंट ऊपर ही आएगी, नेचुरली है, तो 52,100 के ऊपर ही शॉर्ट कवरिंग पॉसिबल है। नीचे आप 51,935 का स्टॉप लॉस भी रख के चल सकते हो। ऊपर 52,210, 230, 418 और 52,600 ये इंपॉर्टेंट लेवल रहेंगे। ये तो आपको पता ही है कि 52,500 से 600 के एरिया में ही गिरावट आई थी और उसी का खामियाजा हम भुगत रहे हैं, <laughs> ठीक है। अब 52,500, 600 की और वापस जाती है, मुझे नज़र आ रही है bank NIFTY, मुझे लगता है कि वापस वहीं पे जाएगी और फिर देखना होगा कि डबल टॉप फॉर्मेशन बनती है या उसे क्रॉस करती है। मुझे ऐसा लग रहा है कि अब की बार क्रॉस हो जाएगा क्योंकि वैल्यूएशंस काफ़ी कम है। धीरे धीरे ये पी रेशियो सभी बैंकों के 25, 30, 40, 50 तक जाएंगे और फिर जाकर उसमें प्रॉफिट बुकिंग आएगी। जैसा कि मैं बार बार बता ही रहा हूँ कि इस टाइम वैल्यूएशन का ज़बरदस्त खेल चल रहा है मार्केट के अंदर। और अब आते हैं हम NIFTY में, रिलायंस में। तो NIFTY के कंपोनेंट्स जो हैं, रिलायंस अभी भी चार्ट ख़राब है। आपको तो लग रहा होगा कि भैया ग्रीन कैंडल है और मैं कह रहा हूँ ख़राब है। ख़राब इसलिए है कि ये देखिए ट्रायंगल पैटर्न पे ऐसे ब्रेकडाउन आया था और वापस ये यहाँ पे स्ट्रगल कर रहा है, तो ये अभी ख़राब ही है। जब तक इस ट्रायंगल पैटर्न को क्रॉस नहीं कर देता तब तक ये चार्ट अच्छा नहीं होगा। उसके बाद अगर इन्फी में आए तो इन्फी में भी इन रिवर्स हैमर बना है तो ये भी एक चार्ट अच्छा नहीं है। एलटी को देख लें, ये भी चार्ट अच्छा नहीं है। टीसीएस को देख लें, ये भी टेन एम और ट्वेंटी एम बार बार रेजिस्टेंस ले रहा। आईटीसी का चार्ट तो ख़राब है ही, मुझे लगता है इसका रिजल्ट भी आज ख़राब आया होगा। और भारती एयरटेल साइड भी हो रखा है, तो इसकी तरफ तो ध्यान ही मत दीजिए। तो कुल मिला के NIFTY में कोई ऐसे रंग ढंग सही नहीं दिख रहे कि जहाँ पे हम कह दें कि मार्केट के कंपोनेंट्स काफ़ी अच्छे हैं, नहीं अच्छे हैं, चार्ट ख़राब है। तो यही कारण है कि मार्केट में हाई वोलेटिलिटी है। NIFTY के कंपोनेंट्स कहते हैं मैं मैंने तो नीचे जाना है, bank NIFTY के कंपोनेंट्स कहते हैं कि हमने ऊपर जाना है। एक का मुंह उत्तर की ओर है, एक का मुंह दक्षिण की ओर है। तो इस तरह से मार्केट चल रही है। तो NIFTY bank NIFTY ऐसे एक दूसरे को ऊपर नीचे खींच रहे हैं, तो मामला काफ़ी वॉलेटाइल है। तो मेरी यही राय है कि आजकल के दिनों में थोड़ा सा संभल कर चलें। दिवाली तक तो मुझे लगता है ऐसे ही होता रहेगा, उसके बाद जाकर शायद स्थिति सुधरे। स्थिति कब सुधरेगी वो भी मैं बता देता हूँ। जब ये जो मैंने लेवल बताया रिलायंस का, ऊपर का ट्रायंगल पैटर्न क्रॉस करेगा तब, और या फिर इधर जो NIFTY के दूसरे कंपोनेंट्स हैं जिसमें हम आईटी सेक्टर है, I L T है, आईटीसी है, ये जब सेक्टर स्टॉक्स के लेवल अच्छे होंगे तब ये bank NIFTY के साथ ताल के साथ ताल मिलाएंगे, तब जाकर कुछ NIFTY का होगा। तो NIFTY का वो कौन सा लेवल है जिसके ऊपर इसके हालात सुधरेंगे, वो है 24,750। जब तक 24,750 क्रॉस नहीं हो जाता NIFTY बाय ऑन डिप नहीं कही जा सकती। जब तक NIFTY 24,650 700 के नीचे है, ये सेल ऑन राइज का ही काम करती रहेगी। तो यहाँ पे ज़बरदस्त रेजिस्टेंस है क्योंकि टेन एम फॉलिंग है। ये तो फार्मूला मैंने समझाया ही हुआ है कि जहाँ फॉलिंग एमा होता है वहाँ से गिरावट आएगी। इधर ट्वेंटी एमा भी फॉलिंग है, हंड्रेड एमा भी फॉलिंग है, तो ये सारे रेजिस्टेंस बिखरे पड़े हैं। तभी मैंने कहा कि 24,700 तक तो सारा सेल ऑन राइज ही नज़र आ रहा है। ठीक है, ये तो आपको दिख ही रहे हैं, ये मुझे खास बताने की ज़रूरत नहीं है कि जहाँ जहाँ से सेलिंग आती नज़र आएगी। नीचे के लेवल जो धीरे धीरे खुलते जाएंगे 24,320, 270, 250, 230, ये पता है क्यों धीरे धीरे मैंने बोला? ये इसलिए बोला क्योंकि bank NIFTY ऊपर जा रही है तो ये धीरे धीरे खिसकेगा, 10 10 20 20 पॉइंट, ये बहुत बोर करेगा NIFTY. ये तो है नहीं कि bank NIFTY एकदम से उसे नीचे ले आए, bank NIFTY मदद नहीं करा, bank NIFTY कहता मैंने ऊपर जाना है, तो इसलिए ये धीरे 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 धीरे, जैसे आज आपने देखा ना, धीरे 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 320 तक गया, काफ़ी धीरे धीरे। तो ऐसे ही ये कछुए की चाल से धीरे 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 320, 270, 250, 230, 200, 200 टूटा तो एक भारी पेन क्रिएट हो सकती है इसमें। और नीचे 24,100, 24,000 भी इसमें नज़र आ रहा है। और आपको बता दूं कि 200 एमा तो इसका काफ़ी दूर है, 23,450 के आसपास। तो 23,450 तक का एरिया भी मुझे नीचे की ओर दिख रहा है। तो ये था NIFTY का। और ऊपर शॉर्ट कवरिंग बताई थी 24,750 के ऊपर पॉसिबल है। ऊपर के जो लेवल रहेंगे उसमें आपको अब नज़र आ ही रहा होगा ये एरिया कितना खतरनाक रेजिस्टेंस, 10 एम, 20 एम, 50 एम। ये कौन सा एरिया है? 24,880 से लेकर 950 का एरिया, सारा का सारा एरिया भरा पड़ा है, पूरी तरह से भर गया है इस रेजिस्टेंस से। तो जैसे bank NIFTY का वो एरिया 700 टू 800 खतरनाक है, ऐसे ही NIFTY का ये एरिया खतरनाक है। मतलब काफ़ी डिफ़िकल्ट मार्केट है और जगह जगह पे रेजिस्टेंस, जगह जगह पे सपोर्टें, जो राइज हो रहे हैं एम वहाँ पे सपोर्ट मिल रही है, जो फॉल हो रहे हैं वहाँ से रेजिस्टेंस मिल रही है। तो टक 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 मार्केट ऐसे चल रही है ऊपर नीचे ऊपर नीचे बॉल की तरह। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए ताकि और भी लोगों को समझ आए कि क्या होता है प्राइस एक्शन, क्या होती है वैल्यूएशंस, कैसे चलती है मार्केट और कैसे चलता है मार्केट का दिमाग। Thank you, धन्यवाद।